हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने समतल ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करने की पांच विधियां पढ़ी थी, जिसमें परावर्तन द्वारा ध्रुवण, अपवर्तन द्वारा, द्विअपवर्तन, द्विवर्णता और पांचवी विधि होती है प्रकीर्णन द्वारा ध्रुवण। तो उसमें हमने पहली विधि पढ़ ली थी परावर्तन द्वारा ध्रुवण, उसमें ब्रूस्टर नियम आता है। तो हमने पढ़ लिया था कि ब्रूस्टर के अनुसार, ब्रूस्टर के अनुसार जब कोई अध्रुवित प्रकाश, जब कोई अध्रुवित प्रकाश किसी पारदर्शी माध्यम जैसे कि कांच, पानी आदि पर एक विशेष आपतन कोण ब्रूस्टर कोण, एक विशेष आपतन कोण ब्रूस्टर कोण पर आपतित होता है तो हमें परावर्तित प्रकाश पूर्णतः ध्रुवित प्राप्त होता है और अपवर्तित प्रकाश पूर्णतः अपवर्तित प्रकाश आंशिक ध्रुवित प्राप्त होता है। ठीक है, तो ये हमने पढ़ लिया था कि एक विशेष आपतन कोण पर यदि कोई प्रकाश आता है तो परावर्तित प्रकाश पूर्णतः ध्रुवित प्राप्त होता है। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे ब्रूस्टर नियम, जो कि परावर्तन के अंदर ही आता है। ब्रूस्टर नियम परावर्तन द्वारा ध्रुवण के अंतर्गत ही आता है, तो उसमें हम नेक्स्ट पढ़ेंगे अब ब्रूस्टर नियम। तो इस नियम के अनुसार क्या होता है, देखो इस नियम के अनुसार कि ध्रुवण कोण की स्पर्श ज्या, ध्रुवण कोण, ध्रुवण कोण क्या होता है, एक विशेष आपतन कोण होता है और इसको हम आईपी कहते हैं, आईपी पोलराइजिंग एंगल आईपी। कि स्पर्श ज्या, स्पर्श ज्या क्या होती है, टेन थीटा होती है। ठीक है, तो ध्रुवण कोण की स्पर्श ज्या का मान माध्यम के अपवर्तनांक म्यू, ध्रुवण कोण की स्पर्श ज्या tan IP, tan, tan theta, तो ध्रुवण कोण की स्पर्श ज्या टेन आईपी का जो मान है वो माध्यम के अपवर्तनांक के बराबर होता है। तो अर्थात mu equal to tan IP, कि ध्रुवण कोण आईपी है उसकी स्पर्श ज्या टेन है और वो किसके बराबर होगा, वो अपवर्तनांक के बराबर होगा, तो mu equal to tan IP. तो इसे हम ब्रूस्टर नियम कहते हैं। तो ये परावर्तन द्वारा ध्रुवण के अंतर्गत आता है। अब देखो ये हमने अब नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे एक। देखो कि ब्रूस्टर नियम के अंतर्गत हमने पढ़ा था कि जो परावर्तित प्रकाश है और ये अपवर्तित प्रकाश है, दोनों क्या होती हैं, परस्पर लंबवत होता है। अब इसे हम सिद्ध करेंगे कि लंबवत क्यों होता है, कि ये परावर्तित किरण है और ये अपवर्तित किरण है और दोनों क्या होती हैं, परस्पर लंबवत प्राप्त होती हैं। अगर कोई अध्रुवित प्रकाश ब्रूस्टर कोण पर आपतित होता है तो ठीक है, तो यहाँ पर ब्रूस्टर कोण होना चाहिए तभी जाकर के ये लंबवत होंगे। देखो क्वेश्चन क्या है, सिद्ध कीजिए कि ब्रूस्टर नियम में प्राप्त परावर्तित प्रकाश किरण, परावर्तित प्रकाश किरण व अपवर्तित प्रकाश किरण परस्पर लंबवत होती हैं। तो ये एक अच्छा कॉन्सेप्ट बन रहा है यहाँ पर, अच्छा कॉन्सेप्ट है। परावर्तित प्रकाश व अपवर्तित प्रकाश क्या होती हैं, परस्पर लंबवत होती हैं। और यहाँ पर ध्यान रहे आपतन कोण क्या होना चाहिए, ब्रूस्टर कोण होना चाहिए आईपी। आपतन कोण क्या होना चाहिए, वो ब्रूस्टर कोण के बराबर होना चाहिए, तभी जाकर के 90 एंगल आएगा। तो ध्यान रहे, तो हमें सिद्ध क्या करना है, IP plus R equal to ninety, मतलब आईपी यहाँ पर ध्रुवण कोण है, ये अपवर्तन कोण आर है, अपवर्तन कोण आर, तो इक्वल टू 90 सिद्ध करना है। तो देखो देखो ये ये परावर्तित है और अपवर्तित है, परस्पर लंबवत सिद्ध करना है, अर्थात हमें सिद्ध ये भी करना है कि सी बी डी जो है, सी बी डी जो एंगल है, कोण है सी बी डी, वो 90 सिद्ध करना है। अगर ये 90 है तो भाई ये तो आई पी प्लस are तो 90 अपने आप हो जाएगा ना, क्योंकि पूरा 180 होता है, पूरा 180, तो ये 90 है तो ये इन दोनों का योग 90 बचेगा। तो अर्थात हमें सिद्ध क्या करना है, I P plus R equal to ninety सिद्ध करना है। और ये अध्रुवित प्रकाश यहाँ से आ रहा है और यहाँ से दो किरणें प्राप्त हो गई, एक तो लंबवत कंपन और एक में क्या है, लंबवत कंपन भी है और समांतर कंपन भी है, तो दोनों स्थित हैं, इसलिए ये आंशिक होता है। इसमें केवल एक है इसलिए ये पूर्णतः है ध्रुवित होता है, इसमें केवल एक ही दिशा है इसलिए ये पूर्णतः ध्रुवित प्रकाश से प्राप्त हो गया। अब देखो सिद्ध करेंगे हम इसे, देखो स्नेल नियम से सिद्ध करेंगे। स्नेल नियम क्या होता है, mu equal to sine I upon sine R होता है भाई, आपने पढ़ा होगा टेंथ क्लास में, फिर ट्वेल्थ में भी आता है। तो स्नेल नियम बहुत ही इंपॉर्टेंट है वेव ऑप्टिक्स में, तो हर जगह लागू होता ही। तो mu equal to sine I P upon sine R, I P यहाँ पर आपतन कोण आई और आर यहाँ पर अपवर्तन कोण है, तो म्यू माध्यम का अपवर्तनांक है, तो mu equal to sine I P upon sine R लगा दिया, ठीक है। रूल क्या होता है, sine I upon sine R होता है, तो आई का मान यहाँ पर I P है, ठीक है। अब देखो ब्रूस्टर नियम भी काम में लेंगे, पहले मैंने स्नेल नियम काम में ले लिया, अब ब्रूस्टर नियम काम में लेंगे। तो ब्रूस्टर नियम क्या होता है, देखो म्यू इक्वल टू क्या होता है, टेन I P होता है, तो mu equal to tan I P होता है। तो देखो टेन का मान क्या होता है, साइन अपॉन कोस होता है, तो sine I P upon cos I P होता है, तो साइन अपॉन कोस तो दोनों कर दिया भाई। तो देखो ये समीकरण दो गया, तो समीकरण फर्स्ट और समीकरण सेकंड दोनों काम में लेंगे, तो एक व दो से क्या आ जाएगा, sine I P upon sine R और sine I P upon cos I P. तो ये ये और ये क्या हो गया, बराबर हो गया, दोनों बराबर कर दिया। देखो यहाँ पर sine I P sine I P cut जाएगा, तो क्या बचेगा, साइन आई साइन are और कोस I P बच जाएगा, sine R equal to cos I P, क्योंकि ये और ये तो कट जाएगा ना, तो sine R cos I P बच गया। देखो sine R cos I P बच गया। अब देखो साइन are को मैंने कैसे लिख दिया, कोस के पदों में लिख दिया, क्योंकि मेरे को कोस काटना है, तो साइन को मैंने कोस के पदों में लिख दिया, साइन are equal to क्या कर दिया, कोस नाइन्टी माइनस are कर दिया। भाई ऐसा अपन मैथमेटिक्स के अंदर कर सकते हैं। तो साइन are equal to मैंने कोस नाइन्टी माइनस are कर दिया है, और ये ऐसा कैसा रहेगा, cos I P cos I P का, तो कोस से कोस क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो कितना बचेगा, ninety minus R equal to I P बच जाएगा, ninety minus R equal to I P बच गया। तो आर को आगे भेज दिया मैंने, तो आर आगे भेज दिया, तो I P plus are कितना आ गया, नाइन्टी आ गया। अब देखो इन तीनों का योग कितना है, I P plus ninety plus R, मतलब I P plus ये angle C B D plus ये आर, तो तीन तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है, रेखिक युग्म कोण है भाई ये, तो एक ही रेखा बने कोण है, तो I P plus R plus D B C equal to कितना हो गया, वन एटी हो गया, और इसका मान नाइन्टी रख देंगे, क्योंकि I P plus are नाइन्टी हम प्राप्त कर चुके हैं तो इसका मान नाइन्टी रख देंगे यहाँ पर, नाइन्टी रख दिया तो ninety plus D B C equal to one eighty आ गया तो नाइन्टी को आगे भेज देंगे तो एक सौ अस्सी माइनस नब्बे कितना बच जाएगा, नब्बे डिग्री बच जाएगा, जो कि D B C equal to ninety आ गया और हेंस प्रूव्ड। इसका मतलब क्या हो गया कि परावर्तित प्रकाश व अपवर्तित प्रकाश पूर्णतः क्या होते हैं, नाइन्टी डिग्री पर प्राप्त होते हैं। ये हो गया एक अच्छा कॉन्सेप्ट यहाँ पर। तो परावर्तन द्वारा ध्रुवण के अंतर्गत एक तो ब्रूस्टर नियम इंपॉर्टेंट है और एक ये कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है और प्लस ये डायग्राम तो पता होना ही चाहिए, और डायग्राम में पता होना चाहिए कि ये पूर्णतः ध्रुवित होता है और ये वाला क्या होता है, आंशिक ध्रुवित होता है। अब देखो इसी कॉन्सेप्ट को हम कि ये पूर्णतः ध्रुवित है या आंशिक ध्रुवित है, इसी कॉन्सेप्ट को हम आगे अब काम में लेंगे। देखो अपवर्तन द्वारा ध्रुवण, अपवर्तन द्वारा ध्रुवण प्राप्त करने की विधि हमने पहला, पहली विधि क्या पढ़ी थी, समतल ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करने की पहली विधि क्या थी, परावर्तन द्वारा ध्रुवण। अब दूसरी विधि है अपवर्तन द्वारा ध्रुवण। देखो इसमें क्या करते हैं, इसमें कई कांच की प्लेटों को जो समांतर होती हैं, कई कांच की प्लेटों को समानांतर रख दिया, समानांतर, समानांतर कांच की प्लेटें, तो हमने इसमें कई कांच की प्लेटों को समांतर क्रम में रख दिया, एक दो तीन चार पाँच, ऐसे कई कांच की प्लेट समानांतर क्रम में रखी हुई हैं। तो इसमें क्या होता है, बार बार अपवर्तन होता है। देखो इसमें ना परावर्तन द्वारा ध्रुवण, वो पहले वाला कॉन्सेप्ट ही काम में लेते हैं, वो ब्रूस्टर नियम ही काम में आता है। देखो इसमें क्या होता है, ये अध्रुवित प्रकाश है, तो जब ये यहाँ पर टकराएगा तो यदि ब्रूस्टर कोण पर आता है, अगर ये अध्रुवित प्रकाश ब्रूस्टर कोण पर आपतित होता है, ध्यान रहे इसमें ये ब्रूस्टर कोण होना चाहिए, तो आपतन कोण जो है वो ब्रूस्टर कोण के बराबर होना चाहिए। तो अगर अध्रुवित प्रकाश है वो ब्रूस्टर कोण पर आपतित हो रहा है तो हमें ब्रूस्टर नियम के अनुसार क्या होता है, अगर कोई अध्रुवित प्रकाश है वो ब्रूस्टर कोण पर आपतित होता है तो ब्रूस्टर नियम के अनुसार क्या होता है कि परावर्तित प्रकाश क्या होता है, पूर्णतः ध्रुवित, और अपवर्तित प्रकाश क्या होता है, आंशिक ध्रुवित। तो ये ब्रूस्टर नियम के अनुसार परावर्तित प्रकाश पूर्णतः ध्रुवित और ये आंशिक ध्रुवित। फिर इसका द्वारा यहाँ पर अपवर्तन होगा, द्वारा यहाँ पर ब्रूस्टर नियम लगेगा, तो ये परावर्तित प्रकाश पूर्णतः ध्रुवित और ये अपवर्तन, यहाँ पर अपवर्तन हो रहा है और यहाँ पर परावर्तन हो रहा है, परावर्तन इसमें दोनों होते हैं, परावर्तन और अपवर्तन दोनों होते हैं। तो परावर्तित प्रकाश तो क्या होता है, पूर्णतः ध्रुवित, और ये आंशिक ध्रुवित, फिर द्वारा पूर्णतः ध्रुवित, फिर आंशिक ध्रुवित, इस प्रकार से लगातार अपवर्तन होता रहता है, इस प्रकार लगातार अपवर्तन होता रहता है और एंड में हमें क्या हो जाएगा, पूर्णतः ध्रुवित प्रकाश मिल जाएगा, पूर्णतः ध्रुवित प्रकाश मिल जाएगा जो कि अपवर्तित होता है। और यहाँ पर यह परावर्तित प्रकाश तो पहले से ही पूर्णतः ध्रुवित है, परावर्तित प्रकाश पहले से ही पूर्णतः ध्रुवित है क्योंकि इसमें ब्रूस्टर नियम काम में आ रहा है। देखो डॉट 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 है, तो इसका मतलब क्या हो गया, ये पूर्णतः ध्रुवित प्रकाश है और ये हमें अपवर्तन द्वारा पूर्णतः ध्रुवित प्रकाश प्राप्त हुआ है, तो अपवर्तित ध्रुवित प्रकाश हो गया। तो इसमें हमने समांतर कांच की प्लेटें काम में ली हैं। तो ये अब देखो इस प्रक्रिया में कई समांतर कांच की प्लेटों को समांतर क्रम में रखा जाता है, जिससे हमें अपवर्तित प्रकाश पूर्णतः ध्रुवित प्राप्त होते हैं।
तो ध्यान रहे, अपवर्तन द्वारा ध्रुवण में बार बार अपवर्तन होने से, इसमें बार बार कांच की प्लेटों द्वारा अपवर्तन होता रहता है और बार बार पूर्ण, बार बार पूर्णतः परावर्तन भी होता रहता है, जिसमें हमें दोनों तरफ, इस तरफ भी और इस तरफ भी, दोनों तरफ पूर्णतः ध्रुवित प्रकाश से प्राप्त होता है। तो आज हमने इस वीडियो में क्या पढ़ा, हमने इस वीडियो में ब्रूस्टर नियम पढ़ा और ये I P plus R equal to ninety पढ़ा और साथ में हमने अपवर्तन द्वारा ध्रुवण पढ़ा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम तीसरी विधि पढ़ेंगे, समतल ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करने की तीसरी विधि, जो कि द्विअपवर्तन होती है। Thank you.